Hello everyone, Lakshya YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम अपने इस वीडियो में काफ़ी सारे मुद्दों पर चर्चा करने वाले हैं, वो चाहे किसी से भी रिलेटेड हो, चाहे वो हरियाणा में स्पेशल एजुकेटर की वैकेंसी हुई या दिल्ली में, चंडीगढ़ में, पंजाब में, UP में, राजस्थान में, किसी भी स्टेट से रिलेटेड हो। साथ के साथ हम हरियाणा, दिल्ली इन पे डिटेल में कुछ बात करने वाले हैं, क्योंकि हरियाणा में भी कुछ वैकेंसीज प्रोग्रेस में है कि जो पीछे कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आई थी दो सौ सतानवे स्पेशल एजुकेटर की वैकेंसी, उनका रिजल्ट काफ़ी टाइम से अटका हुआ है। और उसके साथ के साथ जो 1380 नई पोस्ट सैंक्शन हो चुकी है तो उनके बारे में बात करने वाले हैं। साथ में दिल्ली में भी, क्योंकि दिल्ली में फ़िलहाल पीछे ही जो पीआरटी, टीजीटी और पीजीटी की कॉन्ट्रैक्ट बेस पे वैकेंसीज आई थी तो उनकी अभी लिस्ट आनी बाकी है। और साथ के साथ परमानेंट में जो फॉर्म फिल हो चुके हैं तो उन पे कब तक पेपर हो जाएगा उनका। और अदर स्टेट में भी आप जैसा कि देख ही रहे हो कि काफ़ी सारे नोटिफिकेशन आ रहे हैं। जैसे जैसे हम इसमें काम कर रहे हैं फील्ड में तो वैसे वैसे अब प्रोग्रेस हो रही है। तो हर स्टेट से कोई ना कोई खुशखबरी आ जाती है आए दिन। तो सभी चीज़ों के बारे में आज हम अपने इस वीडियो में बात करेंगे। तो और इसके साथ ही हमने भी कुछ प्लान्स किए हैं अपने चैनल पे, तो वो भी बताएंगे आपको कि क्या-क्या हमने प्लान किया है। और आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं हरियाणा से, क्योंकि हरियाणा में जैसे कि आप देख रहे हो जो दो सौ सतानवे स्पेशल एजुकेटर की वैकेंसीज काफ़ी समय पहले आई थी, तो उसमें पहले पेपर ही बहुत लेट लिया था, फिर उसका रिजल्ट आने में बहुत टाइम लगा दिया था उन्होंने। उसके बाद तो रिजल्ट आया तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद अब जो फाइनल लिस्ट है वो नहीं आ रही है। तो जैसा कि मैंने पीछे भी कई वीडियो बनाए थे और आप सभी का मैंने रिव्यू भी देखा कि जो भी मैंने वीडियो बनाए थे आप सभी को लगता है कि उसमें कहीं ना कहीं मैं कोई रोड अटका रहा हूँ कि आपका रिजल्ट नहीं आ रहा तो उसमें कहीं किसी ना किसी वजह से मैं जिम्मेदार हूँ। मैं आप सभी को ये बताना चाहता हूँ कि आपके रिजल्ट के लिए मैं कहीं से भी जिम्मेदार नहीं हूँ, क्योंकि इतना बड़ा मतलब ये नहीं है कि अगर मैंने कोई वीडियो बना दी तो वो उस बेस पे एक्शन लेंगे। मैंने कोई वीडियो बनाई है तो उसमें फैक्ट रखे हैं कि कौन से फैक्ट सही हैं और कौन से गलत हैं। उसके अलावा रिजल्ट निकालना वो डिपार्टमेंट का काम है। और जैसा कि आप देखते हो आए दिन जो हमारे डिसेबिलिटी कमिश्नर है उनके ट्वीट भी आते रहते हैं कि रिजल्ट अब आएगा, आज आना था, कल आएगा, तो कितने सारे वो ऐसे ही अटकाते रहते हैं और अपनी ही बातों से बार-बार मुकर जाते हैं।
तो आप सबने देख लिया है वो चीज़ें। और इतने ही मेरे वीडियो अगर इफेक्टिव होते तो आप सभी जानते हैं कि उन पे कोई ना कोई अभी तक एक्शन हो चुका होता है। तो इस चीज़ से आप निश्चिंत रहिए कि मेरे वीडियो की वजह से आपका रिजल्ट अटका हुआ है। दूसरी बात, तो अगर आपको लगता है कि ये भर्ती बिल्कुल सही है और आपके सिलेक्शन जो हुए हैं वो बिल्कुल जेन्युइन है, तो आप अभी तक कोर्ट क्यों नहीं जा रहे? क्योंकि आप लोगों को इतने लंबे टाइम से इन्होंने ज्वाइनिंग नहीं दी है, तो आप चाहो तो कोर्ट चले जाओ, आपको किसने रोका हुआ है? तो जितने भी कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं तो वो सब कोर्ट में जा सकते हैं और कोर्ट को बता सकते हैं कि कितने लंबे समय से जो हरियाणा जो परियोजना परिषद है उन्होंने इस भर्ती को अटका रखा। और अगर आपकी बात नहीं सुनी जाए वहां पे, तब आप बोलना कि वो कुछ तो वहां पे अपना वो रिव्यू देंगे कि उन्होंने इतने लंबे टाइम से ये रिजल्ट क्यों अटकाया हुआ है। तीसरी बात कि अगर आप कोर्ट जा रहे हो और आपको लगता है कि आपके जेन्युइन जो रिजल्ट है वो जेन्युइन है, इसमें कोई भी गड़बड़ी नहीं हुई है, तो कोर्ट में जाके आप अपने फैक्ट रखो और उस हिसाब से अपनी ज्वाइनिंग लो। तो मुझे जिनके सिलेक्शन हुए हैं उनसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं ना आपके सिलेक्शन रुकवाना चाहता हूं और ना मैं इतनी कोई बड़ी पोस्ट पे बैठा हुआ हूं कि आपके सिलेक्शन रुकवा सकता हूं। मेरा सिर्फ एक निवेदन था कि इस भर्ती में जितनी भी गड़बड़ियां हुई हैं तो उनको ध्यान में रखते हुए फेयर सिलेक्शन हो, ताकि जितनी भी गड़बड़ी हुई है उन सब पे काम करे ये दोबारा से, उनको सही करके तब ये रिजल्ट निकालें। और अगर आप भी ये चाहते हैं तो मैं आपके साथ हूं, आप जैसा भी बोलोगे, जहां भी जाने को बोलोगे, मैं आपके साथ चलूंगा, क्योंकि कितने सारे फैक्ट मैंने दिखाए हैं। ऐसा नहीं है कि मैंने बिना किसी लॉजिक के ऐसे ही बात कर दिया। आपने मेरे बहुत सारे पीछे वीडियो देखे होंगे, मैंने विद प्रूफ दिखाए हैं, एक एक डॉक्यूमेंट दिया मैंने आपको गड़बड़ी का। और कितनी कॉमन सी चीज है कि अगर हमारा कोई भी पेपर होता है तो उसके लिए आंसर की दी जाती है। ये बहुत ही कॉमन सी चीज है कि अगर हमारा पेपर हुआ है उसकी आंसर की रिलीज की जाती है, उसके ऑब्जेक्शन मांगे जाते हैं, फिर जाके कहीं उनका फाइनल रिजल्ट आता है। और इस भर्ती में क्या हुआ कि ये ना आंसर की रिलीज की इन्होंने, ना ऑब्जेक्शन मांगे। अब जो कैंडिडेट एक एक पॉइंट से रह गया, कोई एक नंबर से रह गया, कोई दो नंबर से, क्या पता उसका कोई ऑब्जेक्शन हो क्वेश्चन पे, और जो ऑब्जेक्शन उसका सही हो तो वो अपना ऑब्जेक्शन लगा के वो इस भर्ती में अपने आप को शामिल करवा सकता था। तो इसलिए बहुत सारी चीजें हैं जिनको डिपार्टमेंट भी ध्यान में रख रहा है, क्योंकि उनको पता है कि गलतियां उन्होंने की हैं और कहीं ना कहीं जाके उनको वो दिक्कत होने वाली है। तो इसीलिए ये रिजल्ट अटका हुआ है। और बहुत सारे कैंडिडेट हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ मैंने ही मतलब वीडियो बनाया है या जो भी फैक्ट दिखाए हैं, आप सभी भी वो सब चीजें जानते हैं जो मैं बता रहा हूं। बस जिनके सिलेक्शन हो चुके हैं वो मानने को तैयार नहीं है उस चीज को।
क्योंकि सभी कैंडिडेट को पता है कि जब मैंने एक एक डॉक्यूमेंट दिखा दिया, एक एक प्रूफ दिखा दिया, तो उसमें नकारने वाली कोई बात ही नहीं है कि मैं कोई झूठ बोल रहा हूँ। बट आपको एक्सेप्ट करने में इसलिए दिक्कत हो रही है क्योंकि आपके सिलेक्शन हो चुके हैं और आपको लगता है कि ये बहुत जल्द आपको ज्वाइनिंग दे देंगे, बट ऐसा नहीं होने वाला है। आपको इतनी जल्दी ज्वाइनिंग नहीं देने वाले हैं और इसमें बहुत सारे अभी उलटफेर होने बाकी हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे इस पे अभी केस पेंडिंग है, क्योंकि आपको ये लगता है कि सिर्फ मेरा ही केस हाईलाइट है, और भी बहुत सारे केस हो चुके हैं इस भर्ती पे जो कि आपको पता नहीं है। तो जिस दिन आपको पता चलेगा उस दिन आपको समझ आ जाएगा कि जो भी मैंने अपनी पिछली प्रीवियस वीडियो में जितनी भी मैंने वीडियो बनाई है सब में बिल्कुल सही बोला था। उसके अलावा अगर हम बात करें कि जो 1380 वैकेंसीज आनी बाकी हैं तो उनके बारे में अभी तो हम फिलहाल कुछ सोच ही नहीं सकते, क्योंकि जब तक ये भर्ती पूरी नहीं हो जाएगी तो उससे पहले उन चीज़ों पे काम नहीं होगा। और आपको लगता है कि ये इसके बाद भी 1380 जो वैकेंसीज हैं स्पेशल एजुकेटर की वो निकाल देंगे, ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जब तक आप काम नहीं करोगे, जब तक आप खुद एफर्ट नहीं लोगे उन चीज़ों के लिए, तो तब तक कुछ भी होना पॉसिबल नहीं है। आप अदर स्टेट में देख ही रहे हो कि कोर्ट केस होने के बावजूद भी वहां पे वैकेंसीज नहीं निकाली जा रही। तो आपको क्या लगता है कि आपको घर बैठे ही ये वैकेंसीज दे देंगे? ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है कि आपको घर बैठे ही वैकेंसीज मिल जाए। और जितने भी आप सोचते हो कि हाँ हमारा मतलब डिसेबिलिटी कमिश्नर को हमने ट्वीट कर दिया या हमारी कोई बात सुन रहा, आप बिल्कुल गलत सोच रहे हो, क्योंकि एक डिसेबिलिटी कमिश्नर को ट्वीट करने से इस चीज़ पे एक्शन नहीं होने वाला। एक्शन होगा जब आप लीगली एक्शन लोगे, आप खुद कोर्ट केस करोगे या आप खुद जाके शिक्षा मंत्री से मिल रहे हो, मुख्यमंत्री के जो पीएम जो भी है सेक्रेटरी उनका, तो उनसे मिल रहे हो, तो तब जाके इन चीज़ों पे बात होगी। ऐसे ही आपके घर बैठे ही वैकेंसीज नहीं आने वाली है। तो आप इस चीज़ के बारे में सोचिए, क्योंकि बहुत सारे साथी हैं जो इस चीज़ पे लगे हुए हैं कि 1380 स्पेशल एजुकेटर की परमानेंट वैकेंसी आए बहुत जल्द। तो फिलहाल तो कोई आसार नहीं लग रहे, और अगर ऐसे ही हालात चले तो वो नहीं आने वाली है। अगर आप एफर्ट लोगे और खुद आगे बढ़ोगे तो तभी वो वैकेंसीज आएगी। उसके अलावा हम बात करें दिल्ली में, तो दिल्ली में जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पिछले कुछ दिनों ही पीआरटी, टीजीटी और पीजीटी तीनों लेवल के गेस्ट टीचर के फॉर्म फिल हुए हैं। तो उनके जो पीआरटी है उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो चुका है, अब उनकी ज्वाइनिंग आनी बाकी है। तो पहले अब जैसे ही छुट्टियां खत्म होगी तो बहुत जल्द उनको जो ज्वाइनिंग है वो दे दी जाएगी। उसके बाद टीजीटी और पीजीटी वाली वैकेंसी के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे पहले, तो उसकी लिस्ट भी आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगी। तो विद इन फिफ्टीन डेज आपको टीजीटी और पीजीटी वाली दोनों लिस्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की देखने को मिलेगी। और साथ में अगर हम बात करें, क्योंकि जो टीजीटी स्पेशल एजुकेशन टीचर की दिल्ली में दो एडवर्टीजमेंट पब्लिश हो चुकी है और दोनों के फॉर्म फिल हो चुके हैं। और पिछली एडवर्टीजमेंट को तो कम से कम एक साल से ऊपर हो चुका है, बट अभी तक उसका पेपर नहीं हो रहा। उसके पीछे भी काफ़ी सारे रीजन है, क्योंकि उसके ऊपर कोर्ट केस चल रहा है और जब तक वो कोर्ट केस खत्म नहीं हो जाएगा तो तब तक जो पेपर है वो होने के आसार नहीं है। तो जैसे ही कोर्ट केस खत्म होगा तभी जाके आप मान सकते हैं कि ये वैकेंसीज का पेपर हो सकता है। और इसके अलावा जो अब पिछले कुछ दिनों पहले ही टीजीटी स्पेशल एजुकेशन टीचर के फॉर्म फिल हुए हैं तो उनका पेपर उसके बाद ही होगा। यहाँ पे ये समझने वाली बात है कि जैसा आप मानते हो कि जो टीजीटी स्पेशल एजुकेशन टीचर के पहले फॉर्म फिल हुए थे और अब फॉर्म फिल हुए थे, तो उन दोनों का पेपर साथ में होगा और कंबाइंड पेपर होगा। बहुत सारे साथी ये मानते हैं, पर ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि अगर कंबाइन होना होता तो इन वैकेंसीज को भी उसी में ऐड करके दोबारा से फॉर्म निकालते। अगर दो एडवर्टीजमेंट निकले हैं, ये समझने वाली बात है यहाँ पे कि अगर दो अलग अलग एडवर्टीजमेंट निकले हैं तो दोनों के पेपर भी अलग अलग होंगे। तो आप बस तैयारी करते रहिए। आपका जैसे ही मतलब पिछले जो एडवर्टीजमेंट आया था उसका जैसे ही केस खत्म होगा वो कोर्ट वाला, तो तुरंत वो पेपर की डेट दे देंगे। तो आप सिर्फ अपनी तैयारी पे लगे रहिए और जो दोनों एडवर्टीजमेंट है उनका पेपर अलग अलग होगा, ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर है। इसको ऐसा मत मानिए कि दोनों का पेपर एक ही बार होगा और इसको कंबाइन कर देंगे। तो जो इन साथियों ने दोनों एडवर्टीजमेंट में फॉर्म फिल किया है उनके लिए सुनहरा अवसर है कि वो दो, दो बार पेपर दे सकते हैं। कोशिश कीजिए कि फर्स्ट भर्ती में ही उनका सिलेक्शन हो जाए। अगर किसी कारण से किन्हीं पॉइंटों से वो रह जाते हैं तो सेकंड चांस भी है उनके पास, तो वो सेकंड को अच्छे से दे सकते हैं। इसके अलावा आप अदर स्टेट की अगर बात करें तो जैसा देख रहे हो कि UP में अभी गेस्ट टीचर की वैकेंसी जा रही है, जो छह सौ तिरानवे स्पेशल एजुकेशन टीचर की वहां पे पोस्ट सैंक्शन हो चुकी थी। तो आप देख रहे हो कि आए दिन किसी न किसी डिस्ट्रिक्ट से नोटिफिकेशन आता रहता है। तो जैसे ही आपको लगता है कि आपके डिस्ट्रिक्ट से नोटिफिकेशन आया तो आप फिल कर सकते हैं। आप अदर डिस्ट्रिक्ट में भी फॉर्म फिल कर सकते हैं अगर आप वहां पे जॉब करना चाहते हैं। और अगर किसी अदर स्टेट का कैंडिडेट भी फॉर्म फिल करना चाहता है UP में, कोई अगर चाहता है वहां पे स्पेशल एजुकेशन टीचर बनना, तो वो भी फॉर्म फिल कर सकता है। ऐसी कोई कंडीशन नहीं है कि सिर्फ UP वालों का ही सिलेक्शन होगा, तो अदर स्टेट के भी वहां पे फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसके अलावा बात करें चंडीगढ़ की, तो चंडीगढ़ में भी स्पेशल एजुकेशन टीचर के फॉर्म फिल हो चुके हैं और अगर हम माने तो फरवरी एंड या मार्च की स्टार्टिंग में वहां पे पेपर हो जाएगा। तो बाकी वहां पे और भी काफी सारे एडवर्टीजमेंट आने बाकी हैं, तो बाकी संभावना है कि वो मार्च के स्टार्टिंग या फरवरी की एंड तक पेपर जरूर ले लेंगे।
इसके अलावा पंजाब और राजस्थान और और भी आसपास के जितने भी स्टेट हैं, तो हिमाचल हुआ, उत्तराखंड हुआ, वेस्ट बंगाल हुआ, गुजरात है, तो तेलंगाना है, आंध्र प्रदेश है, तो इन सब में पोस्ट सैंक्शन हो चुकी हैं। और अभी कुछ ऐसे स्टेट हैं जिनमें काम चल रहा है, तो उनमें भी बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा कि पोस्ट सैंक्शन हो जाएंगी। और उसके बाद पोस्ट सैंक्शन होते ही फिर आपका एडवर्टीजमेंट में काम होने लगेगा, क्योंकि रिक्रूटमेंट रूल बनेंगे और फिर आपका एडवर्टीजमेंट आने की पूरी पूरी संभावना। इसके अलावा अगर हम बात करें KVS की, तो KVS में भी आपको बहुत जल्द एडवर्टीजमेंट देखने को मिल सकता है, क्योंकि KVS को कोर्ट ने बहुत फटकार लगा ली है और अब अगर उन्होंने अब भी नहीं निकाला तो फिर उनको आर्थिक दंड मिलेगा, तो जो कि KVS नहीं चाहेगा। अब वो काम करने लगेगा एडवर्टीजमेंट के ऊपर, तो अब बहुत जल्द संभावना है कि KVS में भी बहुत जल्दी वैकेंसीज आ सकती हैं। बाकी Bihar में आई हुई है जो कि नाइन टेंथ की है अभी फ़िलहाल, तो उसके लिए एस्टेट चाहिए। और इसके अलावा जो फर्स्ट टू फिफ्थ थी और सिक्स टू एट थी वो भी बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगी। जब जैसे ही इसका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तुरंत उसके बाद नई वैकेंसी पे भी काम होना शुरू होगा। तो आप देख ही सकते हो कम से कम आधे भारत में विशेष शिक्षक की जो भर्ती का प्रोसेस चला हुआ है और बहुत सारे ऐसे मतलब चांस हैं जो आपको, अगर आप सरकारी शिक्षक बनना चाह रहे हैं तो मुझे नहीं लगता जितने भी स्पेशल एजुकेशन टीचर हैं जिन्होंने कोर्स किया स्पेशल एजुकेशन में तो वो कोई रह जाएगा, क्योंकि इतनी सारी वैकेंसीज आ रही हैं तो उसमें किसी भी कैंडिडेट का रहना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर उसका अपने स्टेट में नहीं तो किसी अदर स्टेट में सिलेक्शन जरूर हो जाएगा। पर बात है कि कब तक ये वैकेंसीज आ रही हैं, इनके एडवर्टीजमेंट कब तक आएंगे, तो वो देखने वाली बात है। बाकी आप सब स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, और अगर कोई भी आपको किसी भी क्वेश्चन पे डाउट है या कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट जरूर कीजिए हमें, और जो भी कुछ आपका क्वेरी हो तो उसके लिए हमें कमेंट कीजिए और अपनी क्वेरी को पूछिए, और वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया कीजिए। इसके अलावा हमें बात करनी थी कि हमने क्या-क्या प्लान डिसाइड किए हैं आप लोगों के लिए। जैसा कि आप सभी जानते हो कि अब जैसा हमने बताया कि कम से कम आधे भारत में स्पेशल एजुकेशन टीचर की वैकेंसीज आने वाली हैं, तो इसी को ध्यान में रखते हुए हमने आप सभी के लिए, ताकि अच्छे से आपकी प्रिपरेशन करवा सके, तो कुछ प्लान किए हैं कि आपको पहले हम किसी भी टॉपिक पे डिस्कस करेंगे और वो टॉपिक क्लियर करवाएंगे। उस टॉपिक को क्लियर करवाने के बाद आपको एमसीक्यूज करवाए जाएंगे उसी से रिलेटेड, तो ताकि आपकी जो तैयारी है वो बहुत अच्छे से हो सके और आपका सिलेक्शन जल्दी से जल्दी हो सके। तो इसके अलावा हमने स्मार्ट जो बोर्ड है उसको हम यूज करने वाले हैं, क्योंकि स्मार्ट बोर्ड के थ्रू आपको पढ़ाने वाले हैं। अभी तक हम बिना उसके पीपीटी के या ऐसे पढ़ाते थे, अभी हम स्मार्ट बोर्ड पे आपको सोच रहे हैं कि क्लास लेंगे आपकी, तो बहुत जल्द आपको वो भी देखने को मिलेगा। और उसके अलावा हम लाइव इंटरेक्शन करने वाले हैं बहुत जल्द, तो आपके क्योंकि जितने भी डाउट होंगे वो लाइव इंटरेक्शन में बहुत ज़्यादा मौका मिलता है कि अपने डाउट को क्लियर करने का। तो ऐसी बहुत सारी और भी चीज़ें हैं जो टाइम टू टाइम हम आपके लिए लाते रहेंगे, बट अभी स्टार्टिंग में ये सब करने वाले हैं हम। हमने सोच लिया है पूरा, जैसा कि हमने पहले भी बताया था कि पूरा ब्लूप्रिंट हमारा तैयार है, बस उसको अब ग्राउंड लेवल पे लाना है और बहुत जल्द आपको देखने को भी मिलेगा। इन सब चीज़ों के लिए हमें आप सभी का सपोर्ट चाहिए, क्योंकि आप जितना ज़्यादा सपोर्ट करोगे तो हमें उतना ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा और फिर हम उतना ही काम कर पाएंगे अपनी चीज़ों को लेके। तो आप सपोर्ट कीजिए, जो भी हमारा वीडियो आए उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया कीजिए, शेयर किया कीजिए और बिना स्किप किए देखा कीजिए, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ होती है जो आप स्किप कर देते हो वीडियो को तो वो ध्यान में नहीं रहती। तो इसलिए स्किप मत कीजिए किया कीजिए वीडियो को, और अपने उन सभी साथियों तक भी ज़रूर वो वीडियो भेजा कीजिए जो स्पेशल एजुकेटर बनने की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि अगर कोई भी स्पेशल एजुकेशन जो टीचर बनना चाहता है और हम उसकी हेल्प कर सके किसी भी तरीके से, तो हमें बहुत खुशी होगी उस चीज़ के लिए। और आज के लिए इतना ही, आगे फिर मिलेंगे हम कभी लाइव इंटरेक्शन में। तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइए ताकि जब भी हम वीडियो बनाएं तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, साथ में शेयर भी कीजिए। Thank you.